जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 मई और 20 मई 2021 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी और उनके अनुसार जो योग हैं वो किस तरह के बनेंगे, उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में जानेंगे। फिर वो आपका आर्थिक जीवन हो, आपका करियर हो, आपका पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, शिक्षा, स्वास्थ्य है, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग की बात कर लेते हैं। 19 मई का दिन, ये बुधवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है और इस दिन अश्लेषा नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा की स्थिति शाम तीन बजकर अड़तालीस मिनट तक कर्क राशि में है। उसके बाद चंद्रमा सिंह राशि में चले जाएंगे और सूर्य तो वृषभ राशि में बैठे हैं तीन ग्रहों के साथ कृतिका नक्षत्र में। इस दिन कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है। अब 20 मई का दिन, ये गुरुवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक, उसके बाद नवमी तिथि लगेगी। मघा नक्षत्र रहेगा इस दिन और चंद्रमा सिंह राशि में है, सूर्य वृषभ कृतिका नक्षत्र में है। इस दिन रवि योग बनेगा और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये है ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब चंद्रमा ने अपनी राशि बदली है। अब इन दो दिनों में जो चंद्रमा की स्थिति है वो सिंह राशि में है, यानी चंद्रमा आपके छठे भाव से निकलकर सप्तम भाव में पहुंच चुके हैं। अब ये जो सप्तम भाव की चंद्रमा की स्थिति है, ये कुंभ राशि वाले लोगों के लिए एक अच्छी समय की शुरुआत कह सकते हैं इसको, क्योंकि आपका जो ऊर्जा का स्तर होगा वो बहुत ही बेहतरीन होगा। काफ़ी आप चुस्त महसूस करेंगे खुद को, किसी तरह के मनोरंजन के कार्यक्रम में शामिल होंगे। यहाँ तक कि आप किसी अगर नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो वहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। करियर के क्षेत्र में भी आपके लिए ये समय अनुकूल रहने वाला है। आपके माता-पिता का सहयोग प्राप्त होगा। अपने माता-पिता के साथ आप घर में अच्छा समय बिताएंगे और शाम का समय भी काफ़ी अच्छा हंसी खुशी के साथ आपका बीतेगा। अब इस दौरान आपको किसी अपने से कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है और ये आपके दिन को बना देगी। अगर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट हैं आप तो उनके लिए दिन बहुत शानदार रहेगा। कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होगा जिससे आपको खुशी मिलेगी, कुछ ना कुछ ऐसी खुशी आपको भी ज़रूर मिलेगी।
आपका कोई ज़रूरी काम जो पेंडिंग पड़ा था या हो नहीं पा रहा था वो बड़ी ही आसानी से पूरा हो जाएगा, जिससे राहत महसूस करेंगे, सुकून की प्राप्ति होगी, शांति होगी मन में काम को पूरा होने की। घर में सुख शांति बनी रहेगी। ये समय ऐसा होगा कि आ, किसी की तरफ आप थोड़े आकर्षित ज़रूर हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपके रिश्तों में थोड़ी खटास आ सकती है। अब पति पत्नी के बीच भी किसी बात को लेकर थोड़ा झगड़ा भी हो सकता है, तो पति पत्नी को थोड़ा यहाँ ध्यान रखना होगा। बच्चों की तरफ से अच्छा समय रहेगा, बच्चों की तरफ से अच्छी खुशी मिलेगी दिन के अंत तक, लेकिन सब सामान्य हो जाएगा। जो छोटी मोटी उठापटक थी दिन की, वो दिन के अंत तक सब कुछ सामान्य हो जाएगा। लेकिन छोटी छोटी सी जो ये परेशानियां हैं, इनकी तरफ आपको ज़रूर ध्यान देना होगा। इस दौरान आपको एक छोटा सा, आप एक थोड़ा सा ये इस चीज़ का ध्यान रखना है कि किसी भी व्यक्ति के साथ आपका अगर रूखा बर्ताव होगा तो वो परेशान कर सकता है। किसी का अनादर या किसी को गंभीरता से ना लेना, ये रिश्तों में कहीं ना कहीं एक दरार डाल देता है, तो इन चीज़ों की तरफ ध्यान दें। लेकिन किसी ऐसे स्रोत से आप धन अर्जित कर पाएंगे जिसके बारे में आपने पहले ना सोचा हो। कुछ ऐसी स्थितियां भी निर्मित होंगी। पारिवारिक सदस्यों को आप बखूबी अपने हक में कर पाएंगे और उनकी आ, उनकी कुछ जो शिकायतें होंगी वो भी आपको सुननी पड़ेंगी। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो पारिवारिक स्थिति जो है वो काफ़ी अच्छी रहेगी। कुछ लोगों को व्यापारिक तौर पर लाभ मिलने वाला है और शैक्षिक लाभ भी मिलने, शैक्षिक लाभ भी आपको देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं हम 20 मई की। 20 मई का दिन कैसा रहेगा? तो 20 मई के दिन भी आपके सितारे बहुत बुलंद हैं। अब देखिए, चार चतुर्ग्रही योग जो वृषभ राशि में बना हुआ है, ये स्थितियों को कई तरह से संवारने वाला है। अब चंद्रमा जो है वो सप्तम भाव में है, ये साझेदारी का भाव है सप्तम भाव। साथ में ये हर तरह की साझेदारी दिखाता है, चाहे आपके जीवन साथी के साथ साझेदारी हो, व्यापारी के साथ साझेदारी हो, हर तरह की साझेदारी में ये सक्रिय होता है। तो इन दो दिनों में एक तो आपके सितारे बुलंद हैं, अचानक से धन लाभ होने के योग भी हैं, अपने दिनचर्या की एक अच्छी रूपरेखा आप बना पाएंगे और इसका जो प्रभाव होगा वो आपके आ, कह सकते हैं कि दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनाकर रखेगी। जीवन साथी से अगर आपने कोई गिफ्ट देने का वादा किया है तो अपने वादे को ज़रूर निभाएं, वरना उसकी तरफ से आपको सुननी पड़ सकती है। मॉडलिंग के क्षेत्र से जुड़े जो लोग हैं उनको किसी अच्छे ब्रांड के लिए काम करने का ऑफर आ सकता है, तो उनको सचेत रहना है। किसी भी तरह का ऑफर आता है तो उसको पकड़ लेना है बिल्कुल। बच्चों की ज़रूरत की चीज़ों का आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा, बच्चों पर भी ध्यान रखना होगा। अभी ये समय है कि बच्चे मोबाइल लेकर या गेम खेलते हैं या जो भी करते हैं, लेकिन आपको उन पर ध्यान ज़रूर रखना होगा। लव लाइफ अच्छी है, दोनों के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा प्रेम जीवन के लिए।
इस दौरान आप दूसरों की बातों में आकर बस अपनी लव लाइफ को बिगाड़े ना, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तीसरे व्यक्ति की वजह से हमेशा रिश्तों में दरार आती है और इस चीज़ को आपको सीरियसली लेना होगा। कई बार बिना मतलब के ही ऐसी स्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं, क्योंकि प्रेम संबंधों को लेकर जो आपके अंदर डर है, आपको उसी डर से दूर रहना है और किसी भी तरह के अलग तरह के संबंधों को पनपने नहीं देना है। तभी जाकर आपका जो वैवाहिक जीवन या प्रेम जीवन आप कह सकते हैं वो आपका सही ठीक तरीके से रहेगा। यानी अगर हम इन दो दिनों को देखें तो धन के मामले में तो दोनों ही दिन बेहद अच्छे होने वाले हैं। ऐसी स्थितियां होंगी कि काफ़ी दिनों बाद आपको बेहद खुशी होगी कि आपका जो काम है उससे आपको संतुष्टि मिली है या कुछ लाभ आने की आपको उम्मीदें इससे अच्छी बनती हुई दिखाई दी हैं। तो प्रेम जीवन के मामले में ये दिन सबसे बेहतरीन दिन होंगे। दोनों ही दिन प्रेम का आपका जो दिमाग है वो उसमें प्रेम जो है वो बरसता रहेगा। जहाँ तक कि वैवाहिक जीवन के लिए भी बहुत उत्तम दिन रहेंगे। जीवन साथी के साथ बड़ा अच्छा टाइम स्पेंड करने वाले हैं। धन संपत्ति के मामले को लेकर तो ये 85% आपके लिए दिन बनाने वाला होगा। बड़ा ही सुंदर धन लाभ होने के, व्यापार से भी, नौकरी में अच्छा रहेगा, दुकानदारी अच्छी, तो सब चीज़ों के लिए अच्छा। स्वास्थ्य की जहाँ तक बात है तो स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना है। स्वास्थ्य संबंधी छोटी मोटी परेशानियाँ आपको परेशान कर सकती हैं। अगर पहले से स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियाँ चल रही हैं तो ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। तो स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखना है, बाकी सब चीज़ों के लिए अच्छा है। उपाय के तौर पर अगर देखा जाए तो एक तो जब आप सुबह सुबह उठें तो अपने माता पिता का चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद प्राप्त करें या धरती माँ को छूकर प्रणाम करें, ये बहुत अच्छा रहेगा और आपके सभी कामों को भी बनाएगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।